हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? सबका स्वागत है इस सेशन में जहां पर हम डिस्कशन करने वाले हैं top 10 opportunities for AE JE aspirant in 2023 and 2024, यानी 2023 और 24 के अंदर जो आप लोगों की सबसे बड़ी 10 अपॉर्चुनिटी आपको मिली है उसके बारे में मैं डिस्कशन करूंगा। कौन-कौन सी वैकेंसी आई है, राइट, या फ्यूचर में आने वाली है, ये सारा डिस्कशन आज के सेशन में होने वाला है, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले बात करूं ssc je, जो कि इस कैटेगरी का मतलब दो एग्जाम ऐसी चीज है जिसमें बहुत अच्छी खासी वैकेंसी निकलती है और बच्चे बड़े बेसब्री से इंतजार कर रहे होते हैं, जिसमें पहला है ssc je और दूसरा है rrb je. rrb je मुझे पता है कि बहुत दिनों से वैकेंसी नहीं आई है, बट कभी भी किसी भी क्षण इसकी वैकेंसी आ सकती है, थोड़ा सा हमको पेशेंस बना के रखना होगा दोस्तों। तो जो वैकेंसी हमारे सामने है ssc je की नोटिफिकेशन ऑलरेडी आउट हो गया है। हमें पता है कि प्री एग्जाम और मेंस दो पार्ट में होगा, यानी पेपर 1 पेपर 2 होगा। पेपर 1 अक्टूबर में होगा, पेपर 2 जो होगा मेंस एग्जाम पेपर 2, यानी ये भी ऑब्जेक्टिव होगा, ये दिसंबर के अंदर होने वाला है। तो ये चीज ऑलरेडी 2023 के अंदर सबको पता है और सेम एग्जाम 2024 के अंदर भी होने वाला होगा ssc je का, क्योंकि ssc je एक ऐसा एग्जाम है सो हर साल, राइट, हर साल जो कैलेंडर रिलीज करता है उसी डेट पर वो एग्जाम कंडक्ट भी होता है। एक बार जरूर ऐसा हुआ था कि एक साल का गैप आ गया था, बट अगले साल जब वैकेंसी निकली थी तो दोनों के जो वैकेंसी उन दोनों को क्लब करके निकाला गया था। तो चलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ssc je आपको पता है राइट, बॉर्डर रोड के अंदर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर निकलता है, सेंट्रल सीपीडब्ल्यूडी ये सबसे फेमस और बहुत सारे बच्चों को ड्रीम रहता है इस डिपार्टमेंट के अंदर काम करना। Central water commission, right, Farakka barrage, military engineering services, ये भी बहुत सारे लोगों का ड्रीम रहता है इसके अंदर जॉब करने का। यही चीज दोस्तों ऐसे नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट है जिसमें आप एज ए JE जॉब कर सकते हो अगर आप ssc je के एग्जाम को निकालते हो। पर सबसे खास बात है ssc je का एग्जाम कोई एक दिन के प्रिपरेशन से नहीं निकलता है, उसके लिए पहले से ही फोकस करना पड़ता है और अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखना पड़ता है। तो 2023 में जो एग्जाम देने वाले हैं ऑल द वेरी बेस्ट, क्योंकि आपने बहुत अच्छे तरीके से मेहनत करी है, आपको जरूर सफलता मिलेगी। यहां पर बात करता हूं दोस्तों, यहां पर इस बार जो निकली थी इसका पे स्केल की अगर बात की जाए तो सैंतालीस हजार छह सौ का पे मैट्रिक्स होती है लेवल 1 ऑफ लेवल 13 का, ठीक है। जनरल के लिए टोटल 90 डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसी निकली है। टोटल लगभग राइट हजार से ऊपर की वैकेंसी ssc je के अंदर निकली थी 2023 के अंदर दोस्तों, राइट। अच्छा, इसके बाद अगर मैं बात करता हूं जो दूसरा फेमस एग्जाम है जो हर बार आता भी है और बच्चे बेसब्री से इंतजार भी कर रहे होते हैं, और वो है dda je. dda je की वैकेंसी दोस्तों अभी पहले आई थी, इसका एग्जाम भी हो चुका है। हम नेक्स्ट ईयर भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो dda je है उसका एग्जाम हो। सबसे खास बात है इनके जितने भी AE और JE के एग्जाम को आप नोटिस करोगे उन सब के सिलेबस समहाउ सिमिलर सिलेबस ही होते हैं। यानी अगर आप बहुत टारगेट होकर, अगर फोकस्ड होकर अगर आप प्रिपरेशन करते हो तो दुनिया के किसी भी एग्जाम को आप बहुत अच्छे तरीके से निकाल सकते हो। कोई भी बच्चा कोई डेडिकेटेड होकर प्रिपरेशन नहीं करता, वो एक कॉमन प्रिपरेशन करता है। जितने भी AE JE के एग्जाम होते हैं और उस कॉमन प्रिपरेशन के थ्रू ही वो सारे एग्जाम को लिखता है और किसी न किसी एग्जाम को, और खाली किसी न किसी एग्जाम को नहीं, बहुत सारे एग्जाम को लाइन से क्रैक करता है, राइट।
तो दोस्तों दूसरी जो अपॉर्चुनिटी है वो दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी DDA की है। इसके अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट, अ, डिपार्टमेंट है, पोस्ट है जिसके ऊपर वैकेंसी निकलती है। चाहे मैं असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर की बात करूं, पर यह सब हमारे काम की नहीं है। हमारे काम की दिखाई दे रहा होगा जूनियर इंजीनियर, राइट। सिविल के अंदर सबसे ज्यादा वैकेंसी इसके अंदर निकली थी दोस्तों। DDA के बाद अगर बात करता हूं तो थर्ड नंबर पे जो सबसे फेमस है, जो बल्क में वैकेंसी निकालती है, बच्चे बड़े बेसब्री से इंतजार करते हैं, जिसमें बहुत से लोगों का ड्रीम होता है जहां पर जाने का, वो है AAI, airport authority of India. इसमें भी दोस्तों दो तरीके की वैकेंसी निकलती, एक है एटीसी एयर ट्रैफिक कंट्रोलर और एक निकलता है JE की निकलती है जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी, और अच्छी खासी बल्क में वैकेंसी निकलती है इसकी। तो दोस्तों जो एयरपोर्ट अथॉरिटी की अगर बात करूं तो ये भी 2023 के अंदर वैकेंसी निकली थी, और ये जितने भी मैं डिस्कशन कर रहा हूं ये कोई हवा में डिस्कशन नहीं हो रहा है, ये सब 2023 में वैकेंसी ऑलरेडी निकली हुई है। और कुछ मैं डिस्कशन ऐसा भी करूंगा, नाम लूंगा उस एग्जाम का जिसको हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं 2024 के लिए दोस्तों। तो यहां पर भी आपको दिखाई दे रहा होगा जूनियर एग्जीक्यूटिव कॉमन ग्रेड की अगर बात करूं 99 वैकेंसी थी। जूनियर एग्जीक्यूटिव फाइनेंस की अगर बात करूं JE की 30 वैकेंसी थी। Junior executive different different services के लिए अगर मैं बात करूं तो डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसी थी। टोटल 154 वैकेंसीज डिपार्टमेंट में आई थी दोस्तों, इस कैटेगरी AAI के अंदर था। इसी तरीके से अगर मैं बात करता हूं दोस्तों JSSC JE यानी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग, इसमें भी अगर बात की जाए दोस्तों तो लगभग 1551 वैकेंसी तो रेगुलर आई थी और 11 बैकलॉग की यानी पुरानी वैकेंसी भी थी। टोटल मिलाकर पंद्रह वैकेंसी इसके अंदर आई थी। हालांकि ये एक ऐसा एग्जाम है जो बहुत सारी विवादित रहा है कि कभी एग्जाम होगा नहीं होगा, पोस्टपोन होगा, इस तरीके का रहा है, बट फिर भी ये एग्जाम ऐसा है जो हर साल हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, चाहे मैं झारखंड की बात करूं, चाहे मैं जम्मू कश्मीर की बात करूं, या फिर चाहे मैं पंजाब इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की बात करूं या यूपी इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की बात करूं। ये वो चीज डिपार्टमेंट है जिसके अंदर जनरली हर साल वैकेंसी निकलती है दोस्तों। बट इनकी जब नोटिफिकेशन निकलती है और जब एग्जाम होता है उसमें ज्यादा टाइम नहीं होता है, यानी जैसे आज नोटिफिकेशन निकला, दो महीने बाद पेपर है और सिलेबस वही है, अच्छा खासा 10-12 टेक्निकल सब्जेक्ट और 6-7 नॉन टेक्निकल सब्जेक्ट। इसकी आप दो महीने के अंदर प्रिपरेशन नहीं कर सकते हो। इस एग्जाम को वही क्रैक करता है जो पहले से ही प्रिपेयर होता है, जो फोकस्ड होता है कि मुझे इस एग्जाम को फोड़ना है। और जिसको फोड़ना होता है ना वो किसी का इंतजार नहीं करता है, वो कलम उठाता है, कॉपी किताब रखता है, अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देता है। छह से आठ महीने की अपनी प्लानिंग बनाता है कि ये छह से आठ महीने में एफर्ट लगाऊंगा, उसके बाद जितनी भी वैकेंसी होगी सबको लाइन से फोड़ूंगा, राइट। तो ये दोस्तों JSSC JE की रिक्रूटमेंट थी। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं TSPSC AE exam, right, इससे रिलेटेड भी 2023 के अंदर वैकेंसी आई थी दोस्तों, राइट। और ये आप लोगों को पता ही है कि इसके अंदर भी वैकेंसी आई थी, राइट। और ये है TSPSC AE exam की वैकेंसी जो आई थी, ये इवन एग्जाम की डेट भी निकल के आ गया था 18, 19, 20 को इसका होने वाला एग्जाम का, राइट। एग्जाम डेट तक अनाउंस हो गया। और ये एक ऐसी चीज है, आंध्र प्रदेश की बात करूं या तेलंगाना स्टेट की बात करूं, इसके अंदर जनरली एग्जाम बहुत क्विकली क्विक फॉर्म में निकलते हैं और वे जो, जो अनाउंसमेंट होती है उसके हिसाब से एग्जाम होता ही है।
इसके बाद दोस्तों टीएसपीसी मैंने आपको बताया था, जिसके अंदर पूरी कितनी वैकेंसी आई थी टोटल अलग-अलग डिपार्टमेंट के हिसाब से 62, 41, 13। ये एक ऐसा एग्जाम है जिसकी वैकेंसी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एवरी ईयर या हर अल्टरनेट ईयर के अंदर आपको इसकी वैकेंसी देखने को मिलेगी, राइट। इसके अलावा अगर मैं दोस्तों बात करता हूं एचपीपीएससी, राइट, यहां पर अगर मैं एचपीपीएससी की बात करूं यानी Himachal Pradesh right public service commission की अगर बात करूं तो यहां पर भी दोस्तों right already online application form start thirtieth सितंबर 2023 से है, लास्ट डेट ऑनलाइन फॉर्म का ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर है, यानी 30 तारीख से एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, 30 सितंबर से फॉर्म फिल करना, ये ऑलरेडी अनाउंसमेंट हो चुकी है, राइट। जूनियर इंजीनियर की टोटल 81 वैकेंसी है और जूनियर एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग की 14 वैकेंसी है मेरे प्यारे दोस्तों। इसका मतलब इसके अंदर भी अच्छी खासी, और ये भी एक ऐसी चीज है जो हर साल या अल्टरनेट ईयर में वैकेंसी निकलती है, तो जो बच्चा 2024 का सोच रहा है वो भी मान के चलिए कि प्रिपरेशन तो आपको स्टार्ट करनी चाहिए। अच्छा, उसके बाद BPSC Bihar public service commission, इसमें हालांकि एग्जाम में काफी टाइम इसमें डिले रहा है, तो बच्चों का थोड़ा सा विश्वास कम भी होता है कि सर कभी अनाउंस होता है, एग्जाम होता है, डिले हो जाता है, पोस्टपोन हो जाता है, कभी कोर्ट में चला जाता है, बट फिर भी काफी कुछ इसके अंदर एग्जाम हुए भी हैं दोस्तों, तो आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं। और इसमें भी 255 वैकेंसीज एक्सपेक्टेड है, राइट। ये कब आने वाली डेट ये हम कभी अनाउंस अभी जब तक नोटिफिकेशन नहीं आएगा तब तक हम बता नहीं सकते, बट हाँ ये एक्सपेक्टेड है कि लगभग 255 की वैकेंसी आसपास बीपीएससी बिहार सर्विस कमीशन के अंदर JE या AE कैटेगरी के अंदर दोस्तों, एक्चुअली AE कैटेगरी के अंदर इसको मिलने वाली है और अच्छी खासी जॉब होती है, राइट। इसके अलावा दोस्तों जेकेपीएससी यानी Jammu Kashmir, Jammu and Kashmir public service commission की बात करूं तो अभी भी इसकी अभी कोई अनाउंसमेंट आई नहीं, पर लगभग 36 वैकेंसी JE लेवल पे या AE लेवल पे, जब भी कभी मैं बात करूं, पीएससी की बात करूं, जनरली वैकेंसी, जनरली वैकेंसी की बात करूं असिस्टेंट इंजीनियर की, तो AE के लिए लगभग 36 वैकेंसी आने की पूरी संभावना है। कब आएगी बहुत जल्दी हम, हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस एग्जाम के लिए। इसके अलावा दोस्तों यूपीपीएससी, राइट, इसके अंदर भी आप JE और AE लेवल पे आप वैकेंसी को एक्सपेक्ट कर सकते हो, बहुत जल्दी आने वाला है। rrb je बहुत सारे बच्चों का, क्योंकि यार इसके अंदर जो वैकेंसी है ना कोई एक दो हजार नहीं निकलती, बल्क में वैकेंसी निकलती, बहुत सारे लोगों के लिए ये ड्रीम होता है, पर इसका सिलेबस, जितने बड़े सपने हैं ना, सिलेबस उतना ही ज्यादा बड़ा है। तो और इसकी वैकेंसी जब निकलती है 2-3 महीने के अंदर ही एग्जाम हो जाता है। तो जब वैकेंसी निकलेगी, मतलब ऐसा नहीं कि जब आग लगेगी तब कुआं खोदना पड़ेगा, आपको प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट करनी पड़ेगी। और यह भी एक्सपेक्ट है किसी भी क्षण इसकी वैकेंसी आ सकती है, किसी भी क्षण मतलब 2024 के अंदर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कभी भी इसकी वैकेंसी आ सकती है। अच्छा, इसके बाद दोस्तों आरवीयूएनएल की अगर बात करूं तो ये तो आपको पता ही है कि ये ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है कि इसका एग्जाम जनवरी 2024 के अंदर होने वाला है। इसका मतलब ये भी ऑलरेडी अनाउंस्ड है, कितनी वैकेंसी क्या वैकेंसी ये अभी बाकी है, पर एग्जाम कब होगा ये पहले से ही गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया है दोस्तों।
यूपीपीसीएल की अगर बात करूं ए की और इसमें JE की, बहुत से लोगों की एक्सपेक्टेशन होती है कि उत्तर प्रदेश, यहां पे मैं यूपीपीसीएल की अगर बात करूं तो दोस्तों, तो मेरे कुछ ऐसे दोस्त हैं जो ऑलरेडी आईईएस थे, राइट, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज, जिसको आप ईएससी आजकल बोलते हैं, इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन, उसको क्रैक करके वो जॉब कर रहे थे, राइट। आ, कभी मौका मिलेगा तो मैं आपसे मिलाऊंगा भी। आईएएस सर्व कर रहे थे, जॉब कर रहे थे, और उनकी यूपीपीसीएल के अंदर एग्जाम लग गया, उनकी जॉब यहां भी लग गई जब उन्होंने एग्जाम दिया। उन्होंने आईएएस की जॉब को क्विट करके यहां पर, हालांकि वो उत्तर प्रदेश के थे, उन्होंने इसके अंदर जॉब किया। ये कितनी बार इसकी रुतबा, क्योंकि पब्लिक डीलिंग होती है, पावर, ये सब बहुत अच्छा खासा रहता है, राइट। तो ये मैंने आपको टॉप 10 वैकेंसीज बताई जो 2023 और 2024 के अंदर आने वाली है। दोस्तों, आपको किस में जाना है, किस डिपार्टमेंट में आपको काम करना है, या आप लोगों की ड्रीम क्या है, कौन से एग्जाम को क्रैक करना है, एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। Till that, thank you very much, all the very best, जय हिंद दोस्तों।